नमस्कार, आप देख रहे हैं VMR Bharat TV और मैं हूं आपके साथ ज्योतिका। आइए रुक करते हैं खबर की ओर। हमारे संवाददाता ने खास मुलाकात की विधानसभा क्षेत्र रायसिंहनगर के भाजपा नेता रिछपाल नायक से, देखिए रिपोर्ट।
नमस्कार, बी एम Bharat TV में आपका स्वागत है। मैं आपके साथ निशांत सतराना। हम आपको राजनीतिक पार्टियों से लगातार कवरेज करते हैं, लोगों से जो उम्मीदवार हैं उनसे आपकी मुलाकात करवाते हैं। क्या जनता के सवाल है, क्या जनता की समस्या है, क्योंकि विधानसभा के चुनाव बिल्कुल नज़दीक आ चुके हैं और जो उम्मीदवार हैं लगातार वो अपने फील्ड में जा रहे हैं, लोगों से बातचीत कर रहे हैं, क्या क्या प्रमुख समस्याएं हैं। इसी कड़ी में आज हमारे साथ खास शख्सियत के रूप में रिछपाल जी नायक जुड़े हैं, जो भारतीय जनता पार्टी से बिलोंग करते हैं। इनसे जानेंगे अगर भारतीय जनता पार्टी ने टिकट देती है तो किस प्रकार की भूमिका निभाएंगे, क्योंकि ये क्षेत्र है, भौगोलिक क्षेत्र की बात की जाए तो काफ़ी यहाँ समस्या है और लोगों के काम नहीं हो रहे हैं, लोग भटक रहे हैं। बिल्कुल आज सारे तमाम मुद्दों को लेकर रिछपाल से बात। स्वागत है।
नमस्कार
सर, पूरा परिचय राजनीति आपका जानना चाहते हैं, क्या आपका राजनीति परिचय है? आप विधानसभा की तैयारी भी कर रहे हैं, क्या पूरा मतलब पूरा परिचय आपका?
मैं रिछपाल नायक अभी वर्तमान में महामंत्री हूँ और इससे पहले मैं ऐसे मोर्चे का अध्यक्ष था और इससे पहले पूर्व में मेरे पापा जी जो अभी स्वर्गीय श्री गोपीराम जी, वो ऐसे मोर्चे के देहात मंडल के अध्यक्ष थे।
जी। जी। जी।
और अभी वर्तमान में मैं चुनाव लड़ा था जिला परिषद का और इससे पहले पंचायत समिति का चुनाव लड़ा था मैं। तो
इस बार आपने बड़ी कड़ी चुन ली है विधानसभा की, क्योंकि विधानसभा क्षेत्र में सर बहुत से मुद्दे हैं जो लोगों के भटक रहे हैं, लोग काम नहीं हो पा रहे हैं। अगर भारतीय जनता पार्टी आपको टिकट देती है, किस प्रकार की भूमिका देखने को मिलेगी और कैसे फीडबैक किया जाएगा, लोगों की समस्या कैसे सुनी जाएगी?
सर, सबसे पहले तो है बेरोज़गारी का मुद्दा है, ये सबसे भयंकर है। और क्योंकि बार बार जो रीट के एग्ज़ाम हुए थे, लीक हुए थे, तो उसमें जो बेरोज़गार है काफ़ी उन्होंने वो खफा है, परेशान है, क्योंकि सबसे पहले बेरोज़गारी है, उसके बाद में पेपर देने जाते हैं, पैसा लगता है, फिर भी उसके बावजूद भी पेपर लीक होते हैं। सरकार की तो ये मंशा रहती है कि बस जी पेपर लीक हो गया, दोबारा नहीं होगा, लेकिन जो स्टूडेंट है जो तैयारी कर रहे हैं वो तो उनके दिल पे गुजरती है, वो क्या हालात है उनके। उसके बारे में मैं अगर वर्तमान में और पार्टी टिकट देती है और सत्ता में आए तो इसके बारे में कड़ा, कड़े से कड़ा हम कानून बनाकर जो ये पेपर वगैरह लीक हो रहे हैं उसको रोकथाम करेंगे।
रिछपाल जी, बात की जाए भौगोलिक क्षेत्र की, क्योंकि आप भौगोलिक क्षेत्र पे लगातार ग्राउंड पे रहते हैं, लोगों के बीच में जाते हैं। आज गांव के हालात देखे जाएं, पेयजल समस्या हो या सड़क समस्या हो, क्योंकि जो विधायक मान जाते हैं वोटों वोटें बटोर लेते हैं, उसके बाद में अपनी शक्ल भी नहीं दिखा पाते हैं और जनता से झूठे वादे किए जाते हैं। आप किस प्रकार की भूमिका निभाओगे?
सबसे पहले तो यह है कि शिक्षा के क्षेत्र में मैं ज़्यादा से ज़्यादा कदम उठाऊंगा, क्योंकि अगर सब शिक्षित होंगे तो जैसे पेयजल की समस्या है, अभी हम जहरीला पानी पी रहे हैं, तो सरकार इस पर कोई ठोस कदम नहीं उठा रही है, क्योंकि शिकायतें करते लोग लेकिन कोई समाधान नहीं है। वो तो हमें पता है जैसा ये पानी पी रहे हैं बीमारियां हैं। तो
सर, आप लगातार विधानसभा क्षेत्र रायसिंहनगर की बात की जाए तो धरने भी लगाए जा रहे हैं, लोगों की समस्या नहीं सुनी जा रही है, लोग भड़कते हैं। आप अगर आपको इस बार टिकट मिलती है, आप विधानसभा चुनाव से विजय होते हैं, तो किस प्रकार वो लोगों को मोटिवेट किया जाएगा, समझाया जाएगा, चाहे वो सड़क का मुद्दा हो चाहे अन्य मुद्दे हो, और लोग भड़कते रहते हैं, किस प्रकार की भूमिका रहेगी?
सर, इसमें अगर निष्पक्ष काम किया जाए तो जनता बिल्कुल नहीं भड़केगी। जनता का भड़कने का यही कारण है, जो जिसके लायक है उसको वो काम नहीं मिलता है, जो पात्र है वो अपात्र घोषित किया जाता है। यही कारण है भड़कने का और धरना प्रदर्शन का यही कारण रहता है। किसी को न्याय नहीं मिलता तो भड़केगा।
आप लगातार फील्ड में जा रहे हैं रिछपाल जी, कैसा रुझान मिल रहा है लोगों का, कैसा प्यार मिल रहा है, क्या क्या प्रमुख बातें आपके सामने आ रही हैं जो कि ठोस कदम है उठाने वाले, क्या क्या प्रमुख आते हैं?
जनता का रुख बहुत बढ़िया देखने को मिलता है। हमेशा वो उत्साह कर रहे हैं कि आप टिकट लेके आओ, हम आपकी मदद करेंगे, क्योंकि जो जो भी लीडर हैं उनसे लोग खफा है, क्योंकि जो समय पर काम होना चाहिए वो नहीं हो रहा है, चाहे पेयजल की समस्या हो चाहे जो, जो भी हो। तो इसी कारण से हर आदमी नया चेहरा देखना चाहता है।
पार्टी अगर आपको टिकट नहीं दे पाती, क्या आप पार्टी को छोड़ोगे या किस प्रकार की भूमिका रहेगी? क्योंकि उम्मीदवार काफ़ी है, उम्मीदवार बहुत ज़्यादा हो चुके हैं, अपनी दावेदारी जता रहे हैं, किस प्रकार की भूमिका रहेगी अगर पार्टी से आप कितने टाइम से जुड़े हो?
मैं लगभग बीस बाईस साल से जुड़ा हूँ। कॉलेज छोड़ते ही मैंने पार्टी ज्वाइन की थी। तो रही बात टिकट की, टिकट की तो मैं पंद्रह साल से प्रयास कर रहा हूँ। पिछली बार भी मैं लाइन में था तो पार्टी ने बलवीर सिंह जी को टिकट दे दिया, तो तहे दिल से मैंने उनका साथ दिया और उनको विजयी घोषित कराया मैंने। और पार्टी इस बार भी अगर शीर्ष नेता कोई निर्णय लेती है तो हम उनके साथ हैं।
तो लास्ट और अंतिम सवाल रहेगा पाल जी, क्या हमारे चैनल के माध्यम से आप कहना चाहते हो, क्योंकि जनता आपको प्रमुखता से देखती है, हमने जीरो ग्राउंड रिपोर्ट पर आपने सर्वे किया, लोगों की विभिन्न समस्या भी आपने सुनी और लोग आपको पास भी कर रहे हैं, लोग चाह रहे हैं आपको, तो उनसे क्या अपील करना चाहते हो अगर आप विधायक बनते हो रायसिंहनगर से?
सर मैं यही अपील करना चाहता हूँ सभी से, सबसे पहले जो आज नशे के दौर से जो युवा गुजर रहे हैं वो एक भयानक बीमारी है। तो सबसे खतरनाक चीज़ है, क्योंकि युवा आज जो शोषित हो रहा है, तो इसके लिए मैं कड़े से कड़ा यानी कि कानून बनाकर और उसको कदम उठाऊंगा।
तो धन्यवाद रिछपाल जी, आपने हमारे चैनल में 10 मिनट दिए।
धन्यवाद सर।
बिल्कुल ये थे हमारे साथ रिछपाल जी नायक। बिल्कुल विधानसभा के सर्द गर्मियाँ पूरी गर्म हो चुकी है, जो विधायक बनने के लिए अपने अपने उम्मीदवार भी उतार रहे हैं, उम्मीदवार लगातार ग्राउंड रिपोर्ट पर भी जा रहे हैं। बिल्कुल बात की जाए तो हम आपको ग्राउंड रिपोर्ट पर लेके आते हैं। रिछपाल जी से मुलाकात करवाई आपकी, रिछपाल जी ने सब विभिन्न मुद्दों से बी एम टीवी के साथ चर्चा की है और मैं के साथ जुड़े रहें। कैमरा सहयोगी बनवारी के साथ निशांत सतराना, धन्यवाद।